दोस्तों, हमारे पास है Nokia 110 4G feature phone. ये नोकिया का काफ़ी अफोर्डेबल 4G feature phone है। इस फ़ोन में multimedia फीचर के साथ साथ UPI पेमेंट का ऑप्शन भी मिलता है। तो अगर इस फ़ोन को लेने का आप मन बना रहे हैं तो ये वीडियो पूरा देखिए और इस वीडियो में हम इस फ़ोन के पूरे फीचर्स के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो बॉक्स में आपको फ़ोन के साथ micro USB charger, quick guide और 1450 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी। ये फ़ोन आपको ब्लू और पर्पल कलर में देखने को मिलेगा और इसकी कीमत है मात्र तेईस सौ निन्यानवे रुपये। फ़ोन के अंदर आपको डुअल फोर सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगा, साथ ही एक Micro SD Card Slot दिया हुआ है जो कि बत्तीस जीबी तक कार्ड सपोर्ट करता है। टॉप में आपको टॉर्च लाइट और 3.5 mm जैक देखने को मिलेगा। राइट साइड और लेफ्ट साइड कुछ भी नहीं है। नीचे में आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट चार्जिंग के लिए और डॉक कनेक्टर पिन मिल जाएगा। बैक में क्यू वीजे कैमरा और नोकिया की ब्रांडिंग मेटालिक फिनिश में देखने को मिलेगी। डिस्प्ले साइज आपको 1.77 इंचेस का देखने को मिलेगा। बटन्स काफ़ी बड़े बड़े और सॉफ्ट हैं। ये फ़ोन IP52 water और डस्ट रेजिस्टेंस के साथ आता है। फ़ोन लेते ही आपको अजीब सी कीपैड टोन सुनाई देगी जो कि थोड़ा परेशान कर सकती है। इसे ऑफ करने के लिए आपको सेटिंग्स के अंदर प्रोफाइल में जाना है, नॉर्मल में जाके आपको सेटिंग्स में जाना है और एडजस्ट वॉल्यूम में जाके नीचे की टोन का वॉल्यूम कम कर देना है। ये फ़ोन 12 इंडियन लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है, जिसे चेंज करने के लिए आप सेटिंग्स में जाइए, फ़ोन सेटिंग्स में जाके आप लैंग्वेज सेटिंग में जाइए और इंडियन लैंग्वेज कोई भी चूज़ कर लीजिए। अगर आपने हिंदी लैंग्वेज चुनी है तो आप मैसेज भी हिंदी में टाइप कर सकते हैं। अगर ये फ़ोन आपको बड़े बुजुर्ग को देना है तो इसका टेक्स्ट साइज़ आप बढ़ा सकते हैं उनके लिए। साथ ही आप मेन्यू आइकन्स को भी बढ़ा सकते हैं जूम्ड मेन्यू यूज़ करके, और मेन्यू के आइकन्स बड़े बड़े आने लगेंगे। इसका वॉलपेपर चेंज करने के लिए आपको डिस्प्ले सेटिंग्स में जाना है, वॉलपेपर में जाना है और मोर पिक्चर सेलेक्ट करना है। और अगर आपके मेमोरी कार्ड में कोई वॉलपेपर पड़ा है तो आप उसे चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ये वॉलपेपर सेट कर देता हूँ। कॉन्टैक्ट्स की बात करें तो इस फ़ोन में आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन से कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हैं ब्लूटूथ के द्वारा। साथ ही आप इस फ़ोन में 2000 कॉन्टैक्ट सेव कर सकते हैं फ़ोन में। इस फ़ोन में आपको स्पीड डायल का भी ऑप्शन मिलेगा जो कि आप 2 से लेके 9 की तक सेट कर सकते हैं। इसके कॉल इमेज में आप आइकन भी सेट कर सकते हैं। उसे सेट करने के लिए आपको सेलेक्ट फ्रॉम एल्बम में जाना है, अपने मेमोरी कार्ड से कोई भी आइकन चूज़ करना है और उसे आप सेट कर सकते हैं। सेट किया हुआ आइकन आपको कॉल करते टाइम शो होगा। इस फ़ोन में आपको loudspeaker भी देखने को मिलेगा।
एक दबाएं। To continue in English, press 2.
साथ ही आप मैनुअली इसके कॉल रिकॉर्डिंग को स्टार्ट या स्टॉप कर सकते हैं। 4G होने के कारण आप इस फ़ोन में जियो सिम भी चला पाएंगे। multimedia फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको एक MP3 प्लेयर देखने को मिलेगा। इस MP3 प्लेयर में आप प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हैं, गानों को शफल, रिपीट या एज अ रिंगटोन सेट कर सकते हैं, पर इसमें आपको इक्वलाइजर देखने को नहीं मिलेगा। ब्लूटूथ होने के कारण आप इसमें अपने एयरडॉप्स भी कनेक्ट कर सकते हैं और इन एयरडॉप्स से आप कॉल भी ले सकते हैं और म्यूजिक भी सुन सकते हैं। इस फ़ोन में आपको रिकॉर्ड ऑप्शन के साथ wireless FM भी देखने को मिलेगा।
जिस दिशा भी जा तू प्यार ही लुटा।
दीप ही जला सुन ले राही।
इसके क्यू वीजे कैमरा की क्वालिटी डिसेंट है। साथ ही आप इस कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। वॉइस नोट लेने के लिए इसमें आपको रिकॉर्डर का ऑप्शन भी मिल जाएगा।
ऑडियो रिकॉर्डर की क्वालिटी ठीक ठाक है।
ऐप्स की बात करें तो इसमें आपको Gupshup Pay App मिलेगा UPI पेमेंट के लिए। कैमरा होने के कारण ये app QR code scanning feature को भी सपोर्ट करता है। अगर आपको Gupshup Pay App सेटअप के बारे में जानना है तो इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा इस फोन में आपको ओपेरा मिनी ब्राउजर देखने को मिलेगा। इस ब्राउजर से आप बहुत ही बेसिक काम कर सकते हैं और ये ऑनलाइन म्यूजिक स्ट्रीमिंग सपोर्ट नहीं करेगा। इसके अलावा इस फोन में आपको फेसबुक ऐप देखने को मिलेगा जो कि ओपेरा ब्राउजर से ही ओपन होगा। मेमोरी कार्ड के कॉन्टेंट्स देखने के लिए आपको फाइल मैनेजर ऐप भी मिल जाएगा। गेम्स की बात करें तो Snake के अलावा आपको Tetris, racing attack, doodle jump और ब्लैक जैक जैसे चार गेम मिल जाएंगे। अगर आप इसमें जियो सिम यूज करें तो ये चारों गेम आपको फ्री में मिलेंगे, लेकिन अगर आप कोई दूसरा सिम यूज कर रहे हैं तो इन गेम को आपको तीन ट्रायल के बाद परचेस करना पड़ेगा। तो अब बात करते हैं इस फोन में आपको क्या नहीं मिलेगा। तो कनेक्टिविटी के नाम पे आपको इस फोन में वाईफाई और हॉटस्पॉट देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही ऐप्स में आपको यूट्यूब, व्हाट्सएप या कोई भी ऐप स्टोर नहीं मिलेगा। तो ये फ़ोन आपको लेना चाहिए कि नहीं, इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो मेरे हिसाब से ये नोकिया का best budget 4G feature phone है, जिसमें UPI QR code scanning का फीचर भी आता है। इसी Nokia 110 4G का 2021 वाला मॉडल अभी भी तीन हज़ार रुपये का आ रहा है। अगर आपको इसके जैसा सेम फीचर वाला फ़ोन चाहिए जिसमें 2G network हो तो आप नोकिया 110 2G देख सकते हैं। इसकी कीमत सात सौ रुपये कम है, यानी कि सोलह सौ निन्यानवे रुपये है। और अगर आपको 4G फ़ोन ही चाहिए लेकिन कैमरा ना भी हो तो चलेगा, तो आप Nokia 106 4G feature phone ले सकते हैं। इसकी कीमत दो सौ रुपये कम है, यानी कि बाईस सौ रुपये है। नोकिया 106 4G और नोकिया 110 2G दोनों ही फ़ोन के वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, साथ ही ऐसे गैजेट्स के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।